ये आकाशवाडी का प्रसारण है विविद्ध भारती संगीत सरिता नमस्कार शुताओ संगीत सरिता कारिक्रम में इन दिनों आप सुन रहे हैं श्रंखला गिटार का सुरीला संसार इस श्रंखला में हमारी आमंत्रित कलाकार हैं सुप्रसिद गिटार वादिका विदुशी डॉक्टर कमला शंकर आपसे बाचीत की है जयंत पात्रिकरने आज आप सुनेंगे इस श्रंखला की आठवी कड़ी स्वागत है सभी सुनने वालों का गिटार का सुरीला संसार में कमला जी हर साज की अपनी शक्सियत होती है साज में कुछ बदलाव करके एक नया साज बनता है जिस प्रकार से पंडित विश्व मोहन भट साहब ने अपनी गिटार में बदलाव किया बनी मोहन विणा ऐसे ही शंकर स्लाइड गिटार है जो आप बजाती है हमें उसके बारे में थोड़ा विस्तार से बताईए बच्पन से जब मैंने बजाना प्रारहम किया तो उस वक्त तो मुझे आवशक्ता नहीं पड़ी पर जैसे जैसे समय बीता गया, सोच बढ़ती गई, स्रजन शमता बढ़ती गई तो 1999 के आसपास आते आते मुझे लगा कि छे तार के गिटार में कुछ परिवर्तन होना चाहिए इसके साउन को ले करके, इसकी टोनल कॉलिटी को ले करके बहुत कुछ चिंतन चला हमारे पास फिर मैंने अपने जो भी मेरी पास, जितनी भी सोच आई, तो उसको मैंने अपने निरमाता, अवाद्य निरमाता, पंडित बिशंदा शर्मा जी को बताई, तो उन्होंने शंकर गिटार का निर्मान किया तो इसमें आप देख रहे होगे कि इसकी सबसे इची एक बनावट को लेके विशेष्टा ये है कि इसका जो बेस है, यानि कि जब हम इसको गोध में रखते हैं, इसका फ्लाइट बेस है, तो इसको गोध में एकदम आराम से रखने में आसानी होती है और ये अपनी जगध से हिलता नहीं है पहली बात तो आपका पॉश्रल जो आपका है वो बहुत ही बढ़िया रहता है इसमें आप आराम से ध्यानस्त होके बजा सकते हैं गिटार के प्रती हमारा ध्यान कम होगा कि यह हिल रहा है या इसको ठीक से रखना है कि सिटिंग के अंतर गति हम इसको बार-ब हम लोग नहीं उपयोग किये हैं वो पलसा सा में है अगर धैवत प्रधान या मध्यम प्रधान राग है तो उसमें धासा सा या मसा सा इस तरीके सा मिलाते हैं और तरब कितारों को तो जो राग में जैसे जो भी नोट्स लगते हैं उनके हिसाब से तरब कितार मिलाया जाते एक और विशिशता है कि गिटार में सामाने तया sound hole यानि कि ध्वनी रंद्र पाये जाते हैं, जो कि गोलाकार आकरती लिये होते हैं या F-cut sound hole, F-cut यानि कि बोर्ड में side की तरफ होते हैं, तो उसमें F जैसी बनावट होती है, तो वो भी ध्वनी रंद्र का एक तरीका है, पर इस शंकर गिटार में कोई sound hole नहीं है, यह एक ही लकडी का बना हुआ है, अंदर से यह पूरा खोकला है, तो इसकी sound quality इस तरह से बनाए गए जो हमारे भारती साथ से मिले, और इसको जब बजाए तो इसमें जो धनी निकले, वो बहुत हद तक, जिसमें meditative, जिसका sound हो, और पहला सा है, दुसरा मा, फिर बेस स्ट्रिंग्स, सा, फिर मध्यम, और पीछे की तीन जो चिकारी कितार हैं, वो धह सा सा में मिले, याने कि और तरब की तार, जिसरा आग गोरक कल ल्यान है, तो इसमें मैंने इसको इसमें ट्यून किया हुआ है, तो यह तरब की तार की विशेशता ये रहती है, कि जब हम मुखे तार पे जब स्लाइट करते हैं, तो हम को जिस स्वर पे हमें रूखना होता है, या फिर उसमें वातारण में उसको बनाए रखती है तो जैसे हमने किया जैसे माली जे निधसालिया या मधनी सालिया तो इतना देर तक यह जो वातारण में जो साउंड आता है यह इसमें जो उप्योकिये तरब तारण की वज़द से आता है तो ये तरब बुन्जास मेर बुआ ये जो स्टील पीस है जिसे स्लाइड का जाता है ये वह कुछ अलग अलग तरह है ये भी विङिनoprakar मैं जो इस्तमाल करती है ये जो है जो जगेनरल मतब ड़िटार का जो पार का नहीं इसका measurement होता है, यह जो मेरे पास अभी मेरे हाथ में बार रखा हुआ है, पर इसकी बहुत सारी sizes भी उपलब्ध हैं, कई लोग बहुत बड़ा भी इस्तेमाल करते हैं, कम से कम समली जी एक हतेली के बराबर size का भी rod होता है, और कई लोग इस rod को cylindrical ना इस्तेमाल करके च जराब से भी इसको बजाया है, तो बहुत सारी बाते हैं इसमें, तो देखना यह पड़ता है कि किस तरीके से हम अच्छा sound प्रोड्यूस कर सकें, यह प्रयास होना चाहिए, तो आज के प्रोग्राम में हम किस राग के नाद को प्रमुखता से सामने लाएंगे, जी आज मै मैंने सोचा है राग गोरक कल्यान प्रस्तुत करूँ और मैंने इसको ट्यून भी कर लिया हुआ है, तो राग गोरक कल्यान, रात्रीका राग है, बहुत ही मधुर राग है, तीन ताल पराबद, तो ताल पराग राग, तो कर दो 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 कर कर दो कर दो वाह, बहुत ही सुन्दर गिटार का सुरीला संसार शुरताव, आज आप सुन रहे थे इस श्रिंखला की आठवी कड़ी इस श्रिंखला में हमारी आमंतरित कलाकार है सुप्रसिद गिटार वादिका विदुशी डॉक्टर कमला शंकर आप से बाचीत की है जयन्त पात्रिकरने तबला संगती श्री काली नाथ मिश्रकी तकनीकी सहयोगी गणेश शिंदे और वंदना ठाकुर विविद भारती की ओर से इस कारिकरम की प्रस्तोत करता मनीशा जैन